हलो माई डिया फामिली तो भाई कार्थिक आरियन का बड़े है आज और अपने हर बड़े पर अपने एक नई फिल्म का अनाउस्मेंट करना यह भाई का मतलब सिस्टम बन गया है तो सबसे पहले तो कार्थिक आरियन को हैपी बड़े यह बंदा जब आगे बढ़ता है मुझ और 12 लोगों के साथ एकी गर में रहते थे मतलब थार्ड फिल्म आने तक भी वो सिच्वेशन थी उनकी लाइफ में और ब्रेक मिलने से पहले की बात करो तो भाई के पास अपना पोर्टफोलियो बनाने तक के भी पैसे नहीं थे अचली गरवालों ने उनको यहाँ पर समझ पाएंगे तो यह सब खर्चा कहां से निकाले तो मैंने एक इंटर्विव के अंदर पढ़ा अभी कि कार्तिक गूरूप फोटोस में से अपने फोटोस को क्रॉप करके कास्टिंग एजंट्स को भेजते थे क्योंकि उनके पास पोर्टफोलियो बनाने के पैसे नहीं तो कई सारे ओडिशन्स भी यह धक्के खाये क्योंकि खुद के दम पर एंट्री करनी थी कोई गौडफादर तो था नहीं और विदाओट गौडफादर जहां पर एंट्री करना कितना मुश्किल है यह आप जानते हैं तो फाइनली कार्तिक को मौका मिला था 2011 में प्यार का पंचनामा मुवी से और भाई ने मौके पे चौका मा रहा था आज कार्तिक जहां उपर है यह जो उनकी जर्नी है जितने भी आउटसाइडर्स अभी भी ऑडिशन्स की लाइन में खड़े हुए है उन सब के लिए काफे इंस्पाइरिंग है उन सब को कार्ति कार्तिक आरियन को देखके एक होप मिलती है कि बैरास्ता मुश्की है लेकिन ना मौम की नहीं है वैसे हर फिल्ड के लोगों के लिए ये एक मोटिवेशन है कि आप अगर ठान लो तो कुछ भी हो सकता है एनिवे तो अपडेट यह है कि कार्तिक ने धर्मा प्रोड़क्शन की फिल्म साइन कर ली है और आज अपने बड़े पर अपने फैंस को गुड़ न्यूस दी है ये फिल्म आने वाली है 15 ऑगस्ट 2025 में और कार्तिक के इंस्टाग्राम कैप्शन से तो ये क्लियर है कि ये फिल्म इंडियन हिस्ट्री और अपने हिरोस के सैक्रिफाइस पर बे प्रोजेक्ट उनके करियर में एक बड़ा बुस्ट लेके आ सकता है उसमें भी अगर ये वार फिल्म हुई तो भाई मेरे लिए तो इंदजार करना मुश्किल होगा क्योंकि देशबक्ति वाली मुवीज अपने रियल हिरोस और अपनी हिस्ट्री पर बनी हुई मुवीज मुझे बहुत पसंद है क्योंकि ऐसी फिल्मों से पता चलता है कि आज हम जो खुली हवा में सांस ले रहे है भाई उसकी कीमत कैसे कैसे चुकाई है हमारे हिरोस ने मिला के बाद करें तो कार्थिक आरियन की जर्नी बहुत ही बढ़िया थरीके से आगे बढ़ रही है कबिर खान के साथ चंदू चेंपियन भी आ रही है उनके अलावा अनुराग बासू से लेके अनीज बजमी और अब संदीप मोधी कार्थिक ने बड़ा हैवी लाइन यहाँ वो वक्ग जहाँ पर कार्थिक के पास अपना पोर्फोलियो बनाने तक के पैसे नहीं थे और कहां आज का वक्ग जहाँ बर भाई नेशनल करश और न्यू सूपरस्टार बने हुए है तो कार्थिक आरियन हमारी पूरी जस्टक फैमिली की तरफ से आपको जनम दिन कर दो कर दो